कल तक मैं आपसे जो बात कर रहा था वो अश्टांग हिर्दयम का एक हिस्सा था जिसमें आवो हवा तासीर रहने वाला इस्थान उसका महत्तु वहां की मिट्टी उसका महत्तु वगरा वगरा अब मैं सीधे आपके शरीर पर आ रहा हूँ बागवट जी मनुष्य शरीर के बारे में ये कहते हैं कि ये मनुष्य का शरीर सबसे महत्तु पूर्ण है और बहुत प्रयासों के बाद मिलता है ये आपने कई बार सुना होगा आपके पूर्व जनम के बहुत सत्कर्म हो तो आपको मनुष शरीर मिलता है और बागवट जी ने एक जगे कहा है कि आप ही हैं जो मोक्ष धारण कर सकते हैं ऐसा कहा जाता है इस देश में कि जानवरों में, पशु पक्षियों में और कीड़े मकोड़ों में मोक्ष की इस्थती नहीं आते हैं मनुष योनी ही हैं जिसमें आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो उनकी मोक्ष की परिभाशा बहुत सुंदर है मोक्ष क्या है हम सब लोगों ने कई बार अलग-अलग समय अलग-अलग लोगों से सुना होगा कि मोक्ष ऐसा है मोक्ष ये है बागवट जी की परिभाषा बिलकुल साफ और सरल सीधी है वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति मनुष्य अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरों के दुखों को दूर करने का काम करे वही मोक्ष का अधिकारी है जो व्यक्ति मनुष्य अपने दुखों को दूर करे और दूसरों के दुखों को दूर करने का सतत प्रयास करे उसमें सफलता मिले न मिले सफलता की बात नहीं कहते है वो ये कहते है कि प्रयास करे इमांदारी से प्रयास करे तो उसको मोक्ष होता है बने इस परिभाशा को अगर आप थोड़ा व्यापक करें दुखों से मतलब क्या तो बागवट्टी जी कहते हैं कि तीन तरह के दुख सारी दुनिया में है मनुष्य को भी है, हर एक को है एक तो देहिक दुख, शरीर का दुख, देहिक दुख दूसरा है देविक दुख, भगवान का दिया हुआ कोई दुख, जो आपके शरीर से अलग है भगवान ने आपको कोई दुख दे दिया अचानक से आप गरीब हो गए या अचानक से आपके घर में कोई दुरगटना हो गई आग लग गई धरती कम पा गया, भू कम पा गया आपका घर तूट गया, सब कुछ तहस नहस हो गया सुनामी आ गया ये देविक दुख और तीसरा और आखरी दुख है भौतिक दुख भौतिक दुख में सबसे ज़्यादा यही है गरीबी, बिरोजगारी, भुखमरी तो वो बागवटी जी कहते हैं कि देहिक, देविक और भौतिक तीनों दुखों से जो व्यक्ति मुक्त हो और दूसरों को मुक्त करने का रात दिन प्रयास करे वही मोक्ष का अधिकारी है आगे के सुत्र में वो ये कहते है कि अगर आपने अपने जीवन के तीनों दुख दूर कर लिए और आप दूसरों के दुखों को दूर करने के लिए कुछ नहीं करते तो माफ कीजे आप कभी भी मोक्ष के अधिकारी नहीं हो सकते हमारे यहां बहुत सारे सादू संथ हैं जो हिमाले में जाके तपस्या करते है तो उनकी जो तपस्या है हिमाले की वो अपने दुखों को दूर करने तक सीमित है अगर वो वापस हिमाले से लोटकर समाज के दुख को दूर नहीं करेंगे तो किसी को भी मोक्ष नहीं होगा बागबटी जी कहते हैं कि कोई सद ग्रहस्त व्यक्ति है वो स्वामी नहीं है, महात्मा नहीं है, तपस्वी नहीं है लेकिन अगर वो अपने दुखों से दूर करते हुए दूसरों के दुखों को दूर करने के काम में लगा हुआ है तो वो कहते हैं कि वो तपस्या करने वाले से ज़्यादा बहतर है बले ही वो सद ग्रहस्त है और वो ये कहते हैं कि ज्यादा समय बागवट्य जी मानते हैं कि सद ग्रहस्त ही है जो दूसरों के दुखों को दूर करने में ज्यादा मदद कर सकते है क्योंकि उन दुखों का अनुभव उन्हें है जिसका दुख वो दूर करने का कोशिश करें इसका मतलब ये है कि बागवटी जी की परिभाशा में ग्रहस्ती होना माने सद्ग्रहस्त होना ज्यादा बड़ी बात है वो सादू संतों के बारे में कहते हैं कि ये सिर्फ अपने दुखों के दूर करने के चक्कर में लगे हुए है भगवान से इनकी जो वारतालाप है या संबाद है वो अपने तक्सीमित है समाज के लिए सिर्फ प्रार्थना करके बंद कर देते हैं आगे नहीं बढ़ते इसलिए वो कहते हैं कि आप अपने दुख दूर करें दूसरों के दुख दूर करने के काम में सतत लगें भले प्रयास आपका सफल हो नहो सफलता की बात वो नहीं कहते हैं वो ये कहते हैं कि सफलता सफलता वो सब ईश्वर के हाथ में हैं आपके हाथ पे नहीं है, आप अगर प्रयास कर रहे हैं, तो पक्का मानिए कि आपकी मोक्ष में जाने की तैयारी है, यह है उनका सूत्र, यहां से उनकी एक दूसरी यात्रा शुरू होती है, और इस यात्रा में वो यह कहते हैं कि सबसे बड़ा दुख है दैहिक दुख, शर ज़रूरी नहीं है क्योंकि आप जिस वर्ग से आते हैं, आपको बहुत थिक दुख तो मैं बानता हूँ नहीं हैं, तो उस पर समय खराब करने से जदा फाइदा नहीं, आपसे जो सबसे जदा मैं बात करूंगा, जिसकी जरूरत भी है आपको, वो देहिक दुख के बारे में बात करूँगा आपका शरीर शरीर का दुख दूर कैसे करें तो बागवट जी का सूत्र है वो ये कहते हैं कि शरीर दुख दूर करने के लिए सबसे महत्वपून है आपका पेट ये जो पेट है शरीर का मद्द भाग वो ये कहते हैं कि शरीर का दुख दूर करने में सबसे बड़ी भूमिका इसकी है अगर शरीर का पेट और बाकी अंगों के बारे में प्रतिशत के हिसाब से तो नब्बे प्रतिशत दुख पेट से है दस प्रतिशत दुख है जो पेट के बाहर से है पेट के बाहर से मने घुटनों से हो सकता है एडियों से हो सकता है जंगाओं से हो सकता है या हिर्दैस्थान से हो सकता है मस्तिश्क से हो सकता है इसको आज की भशा में अगर मैं कहूं 90% बीमारियां हमारे जीवन की पेट से जूड़ी हुई है 90% 10% बीमारियां हैं जो पेट के बाहर की है उन 10% में हरट अटेक आ गया उन 10% में पेरलेसिस आ गया उन 10% में अर्धांगवायू पेरलेसिस का ही दूसरा नाम है वो आ गया एपलिप्सी आ गई वगरा वगरा मस्तिश्क की धेरों बीमारियां दस प्रतिशत में यह बाकी इस बात को फिर ध्यान दीजिए पहली बात जो मैंने आपको पहले दिन कही थी कि जिन्दगी की बीमारियों में 85 प्रतिशत ऐसी हैं जिनको आप खुद ठीक कर सकते और उन 10 प्रतिशत में एक्सिडेंट भी शामिल है आपका ब्रेन हेमरेज भी शामिल है पेरलिसिस भी शामिल है हर्ट अटेक भी शामिल है वगरा वगरा बाकी सब पेट से हैं तो बागबटी जी कहते हैं कि पेट आपके जीवन का सबसे महतुपूर अंग है ये ये सूत्रों का पालन करें तो जीवन में पेट से होने वाला कोई दुख नहीं होगा माने 90 प्रतिशत बीमारियां नहीं होंगी और ये 90 प्रतिशत बीमारियों की संख्या अगर गिनू तो 148 है माने आज से मैं जो सूत्र बताने जा रहा हूँ इनका पालन अगर आप करेंगे तो आप अपने जीवन में 148 बीमारियों से हमेशा बचेंगे और बागवट्टे जी का ये कहना है कि बीमारियों से बचना बहुत महत्तुका है बनिस्बत की बीमारियों का इलाज करना अंग्रेजी में अक्सर आपने सुना है प्रिवेंशन इस बेटर देन क्योर तो आप अगर बीमारियों से बच रहे हैं तो वो कहते हैं कि ये सबसे महत्तुका है तो आप उनको आज के सुत्रों को थोड़ा ज़्यादा ध्यान से सुने वैसे तो आप सभी सुत्र ध्यान से सुन रहे हैं लेकिन आज के जो सूत्र हैं वो जिन्दगी का फंक्शनल neue हिस्सा है आप जानते हैं कि कोई बी सिद्धानत होता है उसका एक hypothesis होता है और उसका एक functional part होता है तो आज से जो शुरू हो रहा है वो functional part है इस functional part में सबसे पहला सूत्र बागवट्ट जी का बागवट्ट जी के लिए उनके 7000 सूत्र सभी महत्तुके हैं सभी महत्तुके उन 7000 में से मैंने कुछ चुन कर निकाले है जो मुझे लगता है 2007 के हिसाब से बहुत महत्तुके है हो सकता है साड़े 3000 साल पहले कोई सूत्र बहुत महत्तुके हो और अब 2007 में हमारी जीवनशैली के हिसाब से वो उतने महत्तुके ना हो क्योंकि बागवट्ट जी ने जिस जीवनशैली में रहते हुए वो सूत्र लिके है वो रिशी मुनियों की जीवनशैली है आपकी जीवनशैली और रिशी मुनियों की जीवनशैली में थोड़ा अंतर है तो आपकी जीवनशैली के हिसाब से मैंने जो सूत्र निकाले और जिनकों मैं महत्तु का करम देता हूँ उसमें सबसे पहला सूत्र संस्कृत में वो कहते हैं कि पेट जिंदगी मर आपका अच्छा रहे दुरुस्त रहे इसका मतलब यह है कि आप जो कुछ भी खा रहे हैं उसका ठीक से आप पाचन करते रहे वो कई बार यह लिखते हैं अपने सूत्रों में कि खाना महत्तु का नहीं है खाने को पचाना महत्तु का आपने खाने को खाया यह इतना महत्तु नहीं है जिसको आपने खाया उसको पचाया ये ज़्यादा महतुका है क्योंकि भोजन पचेगा तो रस बनेगा उसी रसमें से मास, मज़ा, रक्त, मल, मूत, वीर, मेद ये सब बनेगा, अस्तियां बनेंगी और वही आपके शरीर के लिए आगे जीवन में काम आएंगे तो खाया वो महतुका, उससे भी ज़्यादा महतुका खाया हुआ पचाया तो वो कहते हैं कि पेट हमेशा दुरुस्त रहे माने पाचन क्रिया आपकी हमेशा अच्छे से चलती रहे इसके लिए पहला सूत्र उन्होंने लिखा भोजनांते विशमवारी ये पहला सूत्र, मेरे हिसाब से, उनके हिसाब से ने, मेरे हिसाब पहला सूत्र भोजनांते विशमवारी इसका सीधा सार्थ है, भोजन के अंत में पानी पीना विश पीने के बराबर है सूत्र ये है भोजन अंते, भोजनांते आप जानते हैं संस्कृत में मिला के कहने की परमपरा है भोजन के अंत में भोजन के अंत में भोजन अंत में विशमबारी विश समस्ते हैं आप जहर जहर जैसा क्या है पानी भोजन के अंत में पानी जहर के जैसा है विश्के जैसा है ये सूत्र है अब इसको थोड़ा व्याख्याइद करता हूँ ताकि समझ में आए भोजन के अंत में पानी विश्के जैसा है ये बात वो कह रहे हैं इसको समझना चाहिए कि क्या कह रहे है सूत्र उतना ही है समझने के लिए मैं आपको बहुत उधारन दूँगा ताकि आप जल्दी पता कर पाएं बागवट्टी जी ने एक सूत्र में ये कहा है कि हमारा जो शरीर है इसका जो मुख्यो स्थान पेट है इसमें एक स्थान होता है पेट के अंदर नाभी लेफ्ट साइड में नाभी से थोड़ा उपर जहां मेरा हाथ रखा हुआ है इस स्थान को कहते हैं जर्थर संस्कृत में कहते हैं जर्थर हिंदी में कहते हैं आमाशय जठर आमाशय अंग्रेजी में चाहें तो effigoster कब तो यह जो जठर इसथान है बागवर्टी जी कहते हैं कि इसमें अगनी प्रदीप्त होती है उसी को कहते हैं जठरागनी जठर अगनी, जठरागनी तो वो कहते हैं कि जो आपका जठर इसथान है इसमें अगनी प्रदीप्त होती है और भोजन जो कुछ भी आप करते हैं वो पहले जठर में ही जाता है आमाशे में एकठा होता है वहाँ अगनी प्रदीप्त होती है वो अगनी भोजन का पाचन करती है ये है महत्तु की बात अब अगनी प्रदीप्त हुई आपने भोजन किया अगनी प्रदीप्त हुई और बागवट्टी जी इसके लिए एक सुंदर शलोक लिखा है लंबा है लेकिन हिंदी में बताता हूँ वो ये कहते हैं कि खाते ही अगनी प्रदीप्त होती है ऐसे ही जैसे आप बिजली के स्व स्विच को ओन करते ही लाइट जलती है यह आटोमेटिक है अपने आप होती है आपने रोटी का पहला टुकड़ा मुह में डाला और जैसे ही टुकड़े को चबाना शुरू किया लार बनना शुरू हुआ तुरंत अगनी प्रदीप्त हो जाती है पहले ही टुकड़े में तो टूथपेस्ट की कंडिशन होती है वैसा बनेगा लुगदी जैसा फिर उसमें से रस बनेगा फिर रस में से सब कुछ बनेगा तो वो कहते हैं कि आपने जैसे ही भोजन किया अगनी प्रदीप्त होई अभी अगनी भोजन को पचा रही है और आपने भोजन पूरा करते ही पानी पीलिया गडड़ गड़ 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 तो क्या हुआ अगनी शान्त हो जाएगे आपके रसोई गैस में चूला जल रहा है गैस का और जलते हुए चूले पर पानी फेकिये तो बुझ जाएगा अगनी का पानी से मेल नहीं है दुश्मनी है तो आपके पेट में खाना यह अगनी जल रही है, अब आपने पीछे से गिलास दो गिलास पानी पी लिया, कोई-कोई लोग तो लोटा भरके पी लेते हैं, कई-कई लोग तो भोजन से जादा पानी पी लेते हैं, तो यह जो पानी गया, इसने अगनी को शांत कर दिया, अब अगनी शांत हो गई, तो फिर बागवट जी कहते हैं भोजन पचेगा नहीं वो सड़ेगा अब उन्होंने बीसियों सूत्र लिखे हैं कि भोजन पचेगा तो क्या होगा और भोजन सड़ेगा तो क्या होगा मैं सडने वाले हिस्सी की बात कर लेता हूँ वो कहते हैं कि भोजन अगर सड़ना शुरू हुआ तो सबसे पहले सबसे पहले गैस बनेगी वायू बनेगी वायू और ये वायू आपकी जिन्दगी हराम कर देगे और ये वायू की तीवरता जब बढ़ेगी तो गले में जलन होगी छाती में जलन होगी पेट में जलन होगी फिर और ज़्यादा तीवर अगर ये हो गई वायू तो ये शरीर में जाएगी घूमेगी क्योंकि वायू को पकड़ना मुश्किल है जहां इस्थान मिलता है वह लेकिन वो वायू का दर्द है, हर्ट अटेक्ट नहीं और ये जो वायू बनी, भोजन के सडने से इसी वायू में से बागवट जी ने सूची बनाई है कि 103 रोग पैदा होंगे 103 सबसे पहला रोग है उसमें एसिडिटी हाइपर एसिडिटी ज्यादा दिन अगर आपने ये चक्कर चलाया पानी पीने का तो अलसर, पैप्टिक अलसर और ज्यादा दिन चक्कर चलाया तो बवासीर, मोडवयाद, भगंदर ये सब रोगों की सूची है और अंत का एक रोग है, कैंसर करकरो, एक सो तीनवे नंबर पर उन्होंने लिखा है करकरो माने एसिडिटी से शुरू होकर आप कैंसर तक की यात्रा कर सकते है तो वो ये कह रहे हैं, कि जिस काम से वायू पैदा हो और वो वायू आपके सड़े हुए भोजन में से निकले और बाद में बागबटी जी कहते हैं, वो भी बता देता हूँ वो दूरु का सूत्रे, लेकिन यहीं पर ले आता हूँ उसको कि आपका जो भोजन सड़ेगा, इसको ध्यान से सुनियेगा तभी भोजन में से, बागबटी जी के शब्द दूसरे हैं, मैं आज के शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ तभी कॉलेस्ट्रॉल बनेगा सड़े हुए भोजन का ही बाई प्रोड़क्ट है कॉलेस्ट्रॉल अगर भोजन का पाचन हुआ तो कॉलेस्ट्रॉल शून में रहता है वो कॉलेस्ट्रॉल जो आपको हानी पहुंचाता है आप जानते हैं शरीर में दो तड़े का कॉलेस्ट्रॉल है एक गुड और एक बैड अच्छा कॉलेस्ट्रॉल मने HDL High Density Lipoprotein खराब कॉलेस्ट्रॉल मने LDL और उसका शोटा भाई BLDL Very Low Density Lipoprotein तो बागवटी जी कहते हैं कि यह जो खराब कॉलेस्ट्रॉल है वो रक्त में तभी आता है जब भोजन पेट में सड़ता है इसका माने जिनको कॉलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है या बढ़ा हुआ है वो ध्यान दें उनको भोजन पच नहीं रहा उनका भोजन सड़ रहा है तो कॉलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो हरटटेक भी आएगा कॉलेस्ट्रोल बढ़ेगा तो घुटने भी जड़ हो जाएंगे सारी संधियां आपकी एकदम कड़क हो जाएंगी आपको चलना फिरना मुश्किल हो जाएगा दस कदम चलना मुश्किल हो जाएगा तो वो ये कहते हैं कि जब 103 बीमारियां आएक छोटी गलती से आती हों तो वो गलती कभी करना नई माने भोजन के बाद कभी पानी पीना नई ये है सूत्र अब जैसे ये सूत्र पूरा हुआ तुरंत आपके मण में प्रश्णाएंगे कि पानी कभ पीना पहला ही प्रश्ण तो बागवट जी कहते हैं कि पानी कब पीना वो खुद ही उत्तर दे रहे हैं आगे के सूत्रों में क्योंकि शाहिद मालूम है कि मनुष्व की जिग्यासाएं हो नहीं वाली है तो पहले सूत्र में लिख दिया भोजन अंते विशमवारी कि बोजन के अंत में पानी मत पीओ अगले ही सूत्रे में वो कहते हैं कि कम से कम डेड़ घंटे के बाद पानी पीओ अब ये जो डेड़ घंटे का कैलकुलेशन है ये क्या है ये बागवट जी कहते हैं कि जो आपने खाया वो आपके जठर इस्थान में देड़ घंटे तक अगनी के प्रभाव में रहता है और जानवरों के लिए भी उन्होंने बताया है वो कहते हैं कि जानवर जो कुछ खाते हैं उनके पेट में भी अगनी है जठर अगनी, वहाँ चार गंटे तक अगनी का प्रभाव रहता है, जानवरों के शरीर, मनुष्य शरीर में एक से डेल गंटे का उन्होंने बताया, और एक से डेल गंटे का वो बताया है तो अलग अलग छेत्र के हिसाब से, जैसे आप दक्षुन भारत में हैं, कोई उत्तर भारत में हैं, कोई पूरवी भारत में हैं, अब मान लीजे, उत्तरांचल का कोई आदमी इसी सूत्र को पढ़ेगा, तो उसको तो अगनी का असर दो से धाई घंटे रहेगा, पहाड़ वाला, लेकिन आपके लिए मैं बात कर रहा हूं तो एक से डेल गंटा, तो वो कहते ह सीधा सा दूसरा सूत्र है, कि भोजन के डेल गंटे के बाद पानी पीना, ठीक है, अब तुरंत आपके मन में सवाल आएगा, भोजन के बीच में पीना के नहीं पीना, और भोजन के पहले पीना के नहीं पीना, बागबटे जी ने इसका उत्तर अगले सूत्रों में दिया ह वो ये कहते हैं कि भोजन के पहले पानी पीना तो कम से कम 40 मिनट और अधिक से अधिक एक गंटा. आपको सीधा सा हिसाब बताता हूँ, 10 बजे खाना अगर खाना चाहते हैं, तो 9 बजे से लेकर 9 बच कर 20 मिनट तक आप चाहें उतना पानी पी सकते हैं. 9 बजे से लेकर 9 बच कर 20 मिनट तक और और बीच में पीना के नहीं तो इसके लिए बागवट्टी जी कहते हैं, ये बहुत scientific बात उन्होंने कही है, बहुत scientific है, वो कहते हैं कि अगर आपके भोजन में 2 अन हैं, 2, 2 अन, माने एक रोटी खा रहे हैं आप वो गेहुँएं और दूसरा चावल खा रहे हैं, तो चावल और गेहुँद 2 अन हैं, और सामनी रूप से आप सभी के भोजन में शायद 2 अन होते हैं, इसलिए मैं ये सूत्र कह रहा हूँ, ये एक अन्न वालों के लिए नहीं है, दो अन्न वालों, जो दो अन्न खाते हैं भोजन में, उनको एक अन्न की पूर्ती पूरी हुई, और दूसरे की शुरू होने वाली है, तो बीच का जो जंक्शन पॉइंट है, इस पे पानी पीना, मतलब इसका सीधा है, रोटी पूरी हो गई, अब आप चावल खाने की तयारी कर रहे हैं, तो रोटी खाने के बाद, चावल खाने से पहले, आप जरूर पानी पीना, लेकिन मात्रा कितनी, तो वो कहते हैं, दो या तीन घूट, इतना ही, उसके बाद जब दूसरा अन्न आ तो गला साफ करने के लिए थोड़ा एक दो घूट और पी लेना, गला साफ करने के लिए, पानी पीने के लिए नहीं है, वो गला साफ करने के लिए है, अब आपके मन में तुरंत एक प्रशना आएगा, कि भोजन के अंत में क्या पीना फिर, पानी तो नहीं पीना, अगवट्टी जी ने तीन चीज़ें बताई है उसके लिए पूरा सूत्र लिखा है कि भोजन के अंत में सबसे अच्छी चीज जो पीने के लिए है वो है चाच वो है मठा दही का तक्रम जो शब्द उन्हों ने इस्तेमाल किया वो तक्रम तक्रम मने यही है लगबग चाच म मठा के आसपास की चीज तक्रम वैसे तक्रम की उन्होंने परिभाशा दी है कि दही को खूब अच्छे से मत्ने के बाद उसका मखन जो निकल गया तो मखन निकालकर जो बचा वो तक्रम मखन रह गया तो वो लस्सी लस्सी पीने के लिए नहीं कह रह है तक्रम की बात पह equipment तो आप भुजन के बाद जो सबसे अच्छी चीज पी सकते हैं वो है चाच वो है मठा मठा शब्द एकदम अच्छा है हिंदी का शब्द है शायद आप सब समझते हैं गुजराती हैं तो चाच आप अच्छे से समझते हैं तो छाच पी हैं या मठा पी हैं ये सबसे अच्छी चीज दूसरी सबसे अच्छी चीज उन्होंने बताई है वो है दूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदूदू मौसम आम का नहीं है तो आम का रस अभी पिये तो नहीं चलेगा आज का मौसम गन्ने के रसका है तो गन्ने का रस ही पिये थोड़े दिन के बाद संत्रे के रसका मौसम आ जाएगा तो संत्रे के रसका बागवटी जी कहते हैं कि जो चीज प्रकरती ने जिस समय में प्रचुर मात्रा में उपलब्द कराई हो उसका रस तो आप यह कहें कि cold storage से लाया हुआ संत्रा और उसका रस निकाला या मुसम्मी का रस यह सर्वनाश करेगा सत्यानाश नहीं सर्वनाश करेगा वो यह कहते हैं कि भगवान ने और प्रकरती ने आपके शरीर के हिसाब से सारी चीजों को सेट किया है और वो कहते हैं कि भगवान ने इस प्रकरती को बनाया है तो बहुत ही सोच समझ कर बनाया एक-एक micro calculation उसने किये तब आपको यह प्रकरती के साथ उसने रखा है तो प्रकरती में जब जो चीज बहुत मात्रा में हो उसी का रस जैसे अभी टमाटर का सीजन है तो आप बोजन के बाद टमाटर का रस पी सकते है भरपेट इस समय गन्ने के रस का सीजन है तो बोजन के बाद आप गन्ने का रस भरपेट पी सकते है जो भी थोड़े दिन में अंगूर का सीजन आ जाएगा तो भोजन के बाद अंगूर का रस पी सकते हैं संत्रे का जब जब जो सीजन आए वो ध्यान रखना है अब इसमें आगे एक सूत्र है वो बहुत महरतुका है बागबटी जी कहते हैं मठा या छाच कप पीना दूद कप पीना रस कप पीना तो उसके लिए उन्होंने बहुत इस्पष्ट और बहुत जोर दे कर ये कहा है कि मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना सामन ने लोगों के लिए असामन ने लोगों के लिए बाद में बताओंगा जो सामन ने लोग हैं आपके मेरे जैसे मठा हमेशा दोपहर के भोजन के बाद ही पीना और दूद हमेशा रात के भोजन के बाद ही पीना दूद माने शाम को छे साथ बजे के भोजन के बाद ही पीना और जूस हमेशा सुबह के भोजन के बाद ही पीना सुबह का भोजन माने नाश्ता बागवट जी ने नाश्ता शब्द कहीं नहीं इस्तेमाल किया है सुबह का भोजन आप उसको नाश्ता कैसे तो सुबह के भोजन के बाद जूस, दुपहर के भोजन के बाद मठा, और रात के भोजन के बाद दूद, और वो ये कहते हैं आगे के सूत्र में, कि इनका क्रम उल्टा सीधा मत करना कभी, मन ने सुबह के भोजन के बाद दूद पी लिया, रात के भोजन में जूस पी लिया या मठ्ठा पी लिया वो कहते हैं ये उल्टा क्रम आप मत करना क्यों नहीं करना तो आगे वो एक्स्प्लेनेशन देते हैं वो ये है बहुत महत्तुका कि हमारे शरीर को मठ्ठे का पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत होती है रस माने एंजाइम जो एंजाइम या रस की जरूरत होती है वो दुपहर को ही होते हैं पेट में इसी तरह हमारे शरीर में दूद का पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत पढ़ती है या एंजाइम की जरूरत पढ़ती है वो सूरियास्त के बाद ही होते हैं या सूर्यास्त के समय ही उनकी उत्पत्य शुरू होती और जो रस और एंजाइम की जरूरत जूस पचाने के लिए है वो सुबह ही होते इसलिए आप नियम बना लो ब्रेक फास्ट में जूस, लंच में मठा, छाच और डिनर में दूद बच्चों को भी यही नियम, बड़ों को भी यही नियम अब आप कहेंगे हमारे बच्चे तो स्कूल जाते हैं, दूद पी कर जाते हैं तो बदल दो, जूस पी कर भेजो, या पिला कर भेजो और आप कहेंगे जी पिएंगे नहीं आप जैसी आदट डालेंगे बच्चे वैसे ही होने वाले हैं क्योंकि बच्चे अपने से कुछ नहीं सीखते वो आपका सिखाया हुआ है सारा कुछ तो अब तक आपने बच्चों को दूद पीने की आदट डाली है आज से माफी मांगलो के गलती हो गई हमसे अब हम आपको चाहते हैं कि आप जूस पी के जाओ क्यों जाओ तो उनको ये बात समझाओ शायद समझ जाएं वो भी समझ जाएंगे तो उनकी भी जिंदगी में ये पर्मनेंट हो जाएगा सुबह के नाश्टे के बाद जूस पीना दुपहर के बोजन के बाद मठा रात के बोजन के बाद दूद ये सूत्र है अभी इसके आगे का सूत्र बागबटची कहते हैं कि आप खाने के डिड़ घंटे के बाद पानी पी है लोटा मूंसे लगाया गडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडगडग गूट बरके ऐसे ही पानी पियेंग, अब यह क्यूं, यह समझ ले, आप एक साथ पूरा पानी उतारें गले के नीचे और एक एग घूट पानी उतारें गले के नीचे दोनों में जमीन आस्मान का अंतर है, क्या अंतर हैं, मैं आपको एक महत्तो की بات सम्झाना चाहता हूं, ये जीवन भर याद रहे तो बहुत अच्छा हमारे पेट में बोजन को पचाने के लिए अगनी होती है और इस अगनी को तिव्र करने के लिए अमल होता है अमल एसिड आप जानते हैं पेट में अमल बनता है प्राकरतिक रूप से बनता है अब पेट में तो अमल बनता है और Slyva, Selyva, Lar, Lalaras, अलग अलग नामों से आप जानते हैं, तो मुह में बनती है LAR, यह है छार, और पेट में बनता है अम्ल. आप थोड़ा भी अगर विग्यान जानते हैं, तो आप जानते हैं कि छार और अम्ल को मिलाओ, तो हो जाता है निूट्रल, अमल और छार आपस में मिलें तो न्यूट्रल होता है माने सामान्य चीज बनती है जिसको हम लोग कहते हैं लवण एक लवण होता है नमक वो अलग है केमिस्ट्री की लवण की बात कर रहा हूँ तो अमल और छार आपस में मिलते रहें तो neutral होते हैं अमल का मतलब है जिसका pH 7 से कम है और छार का मतलब है जिसका pH 7 के आगे है और neutral का मतलब जिसका pH 7 है यह जो पानी है ना पानी यह ना अमल है ना छार है यह neutral है तो बागबटी जी कहते हैं कि पेट आपका अक्सर पानी के जैसा रहे तो बढ़िया और जिनका पेट पानी के जैसा मनें पेट की अमलता ना बढ़े और पेट का छारपन भी ना बढ़े पी एच साथ के आसपास रहे तो बागवट्टी जी कहते हैं ऐसे व्यक्ति को सौ से ज्यादा वर्ष जीने की पूरी गारंटी है बिना एक भी दवा खाए और बिना चिकित्सक के पास जाए अब आपके पेट में अमल बन रहा है मूह में लार बन रही है अगर पानी आप भूट भूट पीते हैं तो ये पानी के साथ लार मिलके अंदर जाती है और पानी एक साथ गड़ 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 पीते हैं तो कम लार पानी के साथ मिलकर जाएगी ये लार बन रही है अंदर जाने के लिए बाहर निकालने के लिए नहीं क्योंकि अंदर पेट के अमलुको शान्त रखना है इसके लिए चार है तो वो यह कहते हैं कि घूट घूट पिया पानी अगर सिप सिप करके आपने पानी पिया तो जादा लार अंदर जाएगी तो अमलुको शान्त करने में मदद आएगी इसलिए आपका पेट न्यूट्रल रहेगा और आपकी जिन्दगी बिना किसी दवा और रोक के आराम से सो डेड़ सो साल हो जाएगी इसलिए पानी घूट घूट भर के पिये और एक साथ गड़ गड़ पानी पियेंगे तो लार पानी के साथ मिल नहीं पाएगी तो अंतिम रूप में जब वो पहुँचेगा पानी तो खाली पानी होगा और वो उतना न्यूट्रलाइज नहीं कर पाएगा पेट को उस तरह से सामान यवस्था में नहीं ला पाएगा हाला कि पानी भी अमल को कम करता है क्योंकि अमल में पानी मिलाओ तो अमल की ताकत कम होती जाती है तो पानी कम तो करेगा लेकिन लार के साथ जो पानी कम करेगा वो बिलकुल अधुथ होगा बागवट जी आगे कहते हैं बहुत ही महत्व की बात है ये सबाब के लिए वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति सिप सिप करके पानी पीए वो देखें जानवर कैसे पीते है चुडिया कैसे पानी पीते है चुडिया एक ड्रॉप उठाती है आप ध्यान देना चुड़िया एक ड्रॉप उठाएगी फिर उसको ऐसे ऐसे मूँ में चलाएगी फिर पिएगी फिर दूसरी ड्रॉप उठाएगी फिर ऐसे ऐसे चलाएगी फिर पिएगी ऐसी कुत्ता है पानी को चाट-चाट के पीएगा शेर पानी को चाट-चाट के पीएगा जादतर जानवर पानी को ऐसे ही पीते हैं वो जानवर हमसे जादा स्वस्थ है किसी को डाइबिटीज नहीं है कोई ओवरवेट नहीं है किसी को डाइबिटीज नहीं कोई overweight नहीं किसी को joint span नहीं किसी को कुछ नहीं क्योंकि वो पानी पीने का नियम जानते हैं बागवट के पक्के चेले हैं ये सब जानवा है बिना बोले और बिना कहें तो आप भी हो जाए बागवट जी कहते हैं कि पानी थोड़ा लीजिए जैसे चुड़िया पीती है उसक फिर पानी बरिये फिर बरिये फिर पीजे ताकि इदर उदर की सब लार पानी के साथ मिलकर अंदर जा अब वो ये कहते हैं कि जो ऐसे पानी पी लेगा कोई रोग आने की संभावना नहीं मैंने आपके सारे रोगों की एक दवा तो मैंने ये experiment शुरू किया ये मैंने हुआ था मैंने यार कुछ लोग हैं जो बीमार हैं बहुत मैंने का तुम करके देखलो भागवाट कह रहें गलत तो रिजल्ट आने वाला नहीं तो आपको सुनकर हैरानी होगी, हमारे जो दोस्त हैं, सहयोगी हैं, जिनका वजन बहुत ज़्यादा था, उन्होंने पानी सिपसिप करके पीना शुरू कर दिया और भोजन के डेड़ घंटे के बाद पानी पीना शुरू, ये दो सूत्रों का ही परिणाम है, कि सबके वजन पहले से आधे हो गए, एक तो मेरा दोस्त है, जिसको मैं कभी आपके सामने खड़ा कर सकता हूँ, 140 किलो का था वो, और एक सवा साल हो गया, लगबग अभी डेड साल है, अब 70 किलो का है, बिना कोई दवा खाए, बिना भोजन में कोई बदला हो की है, सिर्फ पानी पीने का तरीका बदला, फिर मैंने डॉक्टरों से बात की, कि ये चक्कर क्या है, तो उन्होंने का बात सीधी सी ये है, कि जो लार है ना, ये दुनिया की सबसे अच्छी औशदी है, इसकी मेडिसनल प्रापरटी सबसे ज़्यादा है, आपने जानवरों को देखा होगा, उनको कभी भी कोई चोट लगे, तो वो अपने लार से ही ठीक कर लेते हैं, चाट-चाट के, क्योंकि उसमें मेडिसन है, तो मनुश्य की लार में भी है, अब वो ये कहते ह हैं कि भारत के वो मनुश्य या इस्त्रिया और पुरुष बहुती दुर्भागिशाली हैं, जो इस लार को अंदर ले नहीं जा पाते हैं, जैसे तंबाकु खाने वाले लोग थूकते ही रहते हैं, घुटका खाने वाले लोग, मावा खाने वाले लोग थूकते ही रहते है तो डॉक्टर लोग कहते हैं कि वो जिन्दगी की सबसे महτηखू चीज को थूक रहें जिसको बनाने के लिए भगवान में एक लाख ग्रंथियां आपके मुझ में दी हैं आप जानते हैं यह लार पैदा होने में एक लाख ग्रंथियों का काम होता है एक लाख ग्रंतियां है जो राद दिन आपके लिए लार बनाती है और आप गुटका खाखा के उसको थूकते रहते हैं तो सड़क तो खराब करते ही हैं अपने को उससे ज़्यादा खराब करते हैं तो मेरी हाद जोड़कर विंती है कि आप मेंसे कोई लार थूकने वाला हो थूकने वाला आदमी ये तो बागवट जी की डिक्शनरी में नहीं है वो कहते हैं कि एक ही कंडिशन में आप कुछ थूक सकते हैं जब कफ बहुत बढ़ा हुआ हो तबी बस उसके अलावा दूसरी कोई कंडिशन नहीं कि आप थूकें तो यहां तो बिना कफ बढ़े हुए तंबाकू खाखा के गुठका खाखा के थूक रहें तो ये थूकना नुकसान दायक है गुटका तो नुकसान दायक है ये तंबाकू तो और भी नुकसान दायक है उससे भी जादा थूकना तो मत थूकिये तो फिर आप कहेंगे जी पान खाएं तो पान खाने के लिए नियम बताया बहुत माइक्रो लेवल पे कैलकुलेशन है ब और वो केलशियम क्या-क्या अदुबत काम करेगा वो कल बताने वाला हूं मैं तो वो कहते हैं कि पान भी खाना है तो थूकना नहीं है कत्था है तो थूकना पड़ेगा कत्थे बिना ही पान खाओ मने हमारे पुराने पूरवज और बुजर्ग जो तंबाकू का नहीं कत्थे का नहीं सिर्फ चूना लगाके जो पान खाते हैं वो बागवट के चेले सब के सब शिश्य उनके तो वो कहते हैं पान भी खाना तो थूकना नहीं है जो मूमे लार के साथ पान है वो अंदर ही जायत क्योंकि पान और चूना दोनों ही मेडिसिन है एक वात नाशक है और दूसरा पित नाशक है और कफ का भी नाश करता है पान तो पित और कफ दोनों का नाश करता है और चूना वात का नाश करता है तो वो कहते हैं कि पित और कफ का नाश कर दिया पान ने चूने ने कर दिया वाद का तो वाद पित कफ तीनों ही संतुलित है तो पान खाके तो जिन्दगी भर निरोगी रह सकते ये है तो आपको पानी पीना है गुड़ गुड़ बरके ताकि जादा लार अंदर जाए और पानी को बच्चों की तरह से मुँ में गुमाई है जैसे बच्चे अक्सर करते ना वो बहुत अच्छी क्रिया है ठीक है? अब आगे चलता हूँ आगे का एक सूत्र है बागबट जी का कि पानी कभी भी पियें तो ठंडा ना पियें पेट को दुरस्त रखने के लिए ही हैं ये सारे सूत्र आज जो मैं कह रहा हूँ पानी जब भी पियें तो ठंडा ना पियें कैसा पानी पियें जी? तो वो कहते हैं कि आपके शरीर का तापमान देखें उसके अनुसार के तापमान का ही पानी पियें माने गुन-गुना पानी पियें गुन-गुना शब्द है एक शब्द है कोमबट कोमबट शब्द गुजराती है? नहीं मराठी है शायद गुन-गुना पानी पियें नव सेका पानी कहते हैं राजिस्थान में नव सेका हलका गरम हलका गरम गुनगुना पानी पीएं कभी भी पानी की गर्मी शरीर के तापमान के उपर ना हो ऐसा पानी पीएं तो अब आपका शरीर का तापमान है 37 degree तो 37 degree अगर आप पानी को लेके जाएंगे तो वो गुनगुना ही होता है room temperature के उपर रहता है तो ऐसा पानी पीएं, गुन-गुना ही पानी पीएं, क्यों? अभी मन में प्रशनाएगा क्यों? हम तो जी ठंडा पानी पीते हैं, फ्रिज का पानी पीते हैं, बरफ डाला हुआ पानी पीते हैं, तो बागवट जी इसको बहुत अच्छे से समझाते हैं, और आधुनिक गुण है वो ही तो करेगा ना बरफ का गुण है ठंडा करने का तो बरफ डालकर पानी में आप पी रहे हैं तो बरफ का गुण पानी में आ गया अब पानी आपके पेट को ठंडा करेगा अगर पानी ने पेट को ठंडा किया तो अगर पेट ठंडा हो गया पानी के असर में तो शरीर ठंडा हो जाएगा क्योंकि शरीर के सारे औरगन पेट से ही जुड़े हुए चाहे वो आपका हर्ट हो, चाहे किड्नी हो, चाहे लीवर हो और अगर शरीर ठंडा हो गया तो जैराम जी किए जाइए यमराज के पास यहाँ फिर आपके लिए कुछ नहीं है तो पानी अगर पेट में गया और उसने पेट को ठंडा कर दिया तो आप ठंडे हुए, आप ठंडे हुए तो मर जाएंगे, मृत्तिव आएगी तो कभी भी ठंडा पानी ना पिया एक विशलेशन, दूसरा विशलेशन कि अगर पानी आपने ठंडा पिया और आपका पेट जीवित है जीवित होने से मतलब फंक्शनल है, काम अच्छे से कर रहा है तो तुरंत पेट उस पानी को गरम करने पर लगेगा आपका जो जटर इस्थान है ना तुरंत उस पानी को गरम करने पर लगेगा तो पानी को गरम करने के लिए उसको अतरिक तूर्जा की जरूरत पड़ेगी और अतरिक तूर्जा उसको रक्त मैंसे आएगी तो शरीर के सब हिस्सों का रक्त पेट की तरफ जाएगा थोड़ी देर के लिए शरीर के सारे हिस्सों का रक्त जो पेट की तरफ गया है उसने बाकी हिस्सों में रक्त की कमी कर दी मान लीजे हिर्दय का रक्त पेट में चला गया ब्रेन का रक्त पेट में आ गया क्योंकि ब्रेन का सबसे पहले आता है क्योंकि gravity का force है ना काम करता है तो brain का सबसे पहले आता है हिर्दे का उसके बाद आता है दूसरे अंगों का रक्त सब पेट की तरफ गया तो बाकी अंगों को रक्त की कमी आई और ये कमी हर समय ऐसे ही आती रहे आप ऐसे ही ठंडा पानी पीते रहे ऐसे ही कमी आती रहे पीते रहे कमी आती रहे तो एक दिन वो अंग काम करना बंद कर देंगे क्योंकि उनको रक्त की सप्लाई कम होई है और वो अंगों ने काम करना बंद किया तो brain hemorrhage हो गया वो अंगों ने काम करना बंद किया तो paralysis हो गया वोंगों ने काम करना बन किया तो हर्टटेक हो गया तो ये सारी बीमारियों को क्यों बुलाते हैं ठंडा पानी पी के माने ठंडा पानी ना पिया बागवट्टी जी का मैंने मेरे जीवन में भी देखा दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जो एकदम चिल्ड वाटर पीते हैं अमेरिका में यूरोप में ज़्यादा लोग चिल्ड वाटर पीते हैं पानी को फ्रिज में रखते हैं और वो रखा रहता है चार पांच दिन खूब ठंडा हो जाता है फिर ऊपर से बरफ डालते हैं फिर पीते हैं इतना ठंडा पानी की परिणाम क्या देखा है मैंने मैंने उन लोगों को देखा जो चिल्ड वाटर पीते हैं वो सबेरे सबेरे अगर संडाज घर में गए टाइलेट में तो एक एक घंटे बाहर नहीं निकलते कभी-कभी तो दो-दो घंटे नहीं निकलते बैठे ही रहते अंदर उनको पूछो भाई क्या कर रहे थे दो घंटे टॉइलेट रूम में कहते हैं जी निउस पेपर पढ़ रहे थे मैगजीन पढ़ रहे थे क्यों पढ़ रहे थे टॉइलेट रूम तो निउस पेपर के लिए बनाया नहीं है तो कहते हैं टॉइलेट आती ही नहीं मने स्टूल पास होता ही नहीं संडास होती ही नहीं उतरती ही नहीं तो क्या करें और वो बिचारे वहां बैठे बैठे कई बार इतने परेशान हो जाते हैं कि तरह तरह की आवाजा निकालते हैं फिर भी नहीं आती फिर वो गाना गाते हैं मेरे सपनों की रानी कभी आएगी वो आती नहीं है और कभी-कभी जब बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं न तो एक गाना गाते हैं एक बार आजा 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 भू तब भी नहीं आदी यह है समस्या माने मैं कहना यह चाहता हूँ कि जो लोग बहुत ठंडा पानी पिएंगे उनको एक बीमारी है वो है constipation कबजियत कोष्ट बद्धता बद्ध कोष्ट होना constipation का मतलब आपकी जो intestine है न लार्ज intestine वो एकदम ऐसी संकुचित हो गई ऐसे रहना चाहिए उसको वो हो गई संकुचित है ठंडे पानी का असर है तो अगर आपकी लार्ज intestine ऐसी हो गई तो आपकी जिंदगी भी ऐसी हो जाएगी इसलिए कभी भी ठंडा पानी ना पिये अब परसों एक बात मैंने कही थी कि फ्रिज का रखा कुछ ना खाएं तो ये पानी भी उसी का हिस्सा है फ्रिज का रखा हुआ पानी ना पिये बरफ डाला हुआ पानी ना पिये आईस क्रीम कभी भी ना खाएं क्योंकि वो भी ठंडी है और मैं आपको एक विनम्रता पूरवक कह देता हूँ वो बात वैसे आगे आएगी बागवट्टी जी कहते हैं कि दो विरुद्ध चीज़ें एक साथ ना खाएं कभी भी तो गरम भोजन और ठंडी आईस क्रीम कभी ना खाएं अक्सर मैं शादियों में बरातों में जाता हूँ तो वहां मैंने देखा है कि भोजन गरमा गरम कराएंगे अंत में आईस क्रीम जरूर खिलाएंगे सर्वनाश बुला बुला के हमारा सत्या नाश करते हैं इन्विटेशन दे कर बुलाएंगे आओ हमारे यां महमान बन कर तो पहले गरम खाना खाओ पीछे से ठंडी आईस क्रीम खाओ ना मरो तो जल्दी मर जाओ ऐसा आजकल आतित्य इस देश में चल रहा है पहले कहते थे अतिती देवो भवे अभी अतिती दुश्मन भव तो यह जो ठंडे होने की बात है यहीं पर मैंने आपको जोड़ दी है वैसे यह कल भी आने वाली है परसो सोरी तो आपके जीवन में यह नियम बहुत ध्यान से पालन करें सूत्र पालन करें कि पानी हमेशा घूट घूट पीए ठंडा पानी कभी न पीए भोजन के डेड़ घंटे के बाद पानी पीए अभी चौथा सूत्र आज का आखरी सूत्र बागवट्टी जी कहते हैं कि सुबह का जीवन आपका जब शुरू होता है दिन का जीवन आपका शुरू होता है माने आप जब सो कर उठते तब ही से आपका दिन शुरू होता है तो दिन की शुरूआत में सबसे पहले पानी पीए दिन की शुरूआत में सबसे पहले पानी पीए माने सुबह उठते ही पानी पीए यह है मतलब कहने का दिन की शुरुात में सबसे पहले पानी पीने दांत धोये बिना पानी पीना दात धोये बिना पानी पीना उठते ही पानी पीचे क्यों? कारण पूछिए कारण उसका ये है कि राद बर जब आप सो रहे थे तो शरीर की सारी क्रियाएं तो शितिल हो जाती है लेकिन ये लार बनने की क्रिया जादा शितिल नहीं होती ये चालू रहती है तो राद बर आपने बनाई है, मुँ में जगे जगे जमा है, वो अंदर जाना बहुत जरूरी है क्योंकि वो बेश कीम्ती है बागवत जी कहते हैं कि ब्रभ्म महूरत की जो लार होती है, वो बाकी 24 गंटों में सबसे ज़ादा कीम्ती है तो सुभे शुबे जो लार बन रही है, ये अंदर जानी ही चाहिए, इसलिए बिना कुला की ये पानी पीने का नियम है, इसी को उशा पान कहा जाता है, तो सुबह उठते ही पानी पीएं, कितना पीएं जी, तो उन्होंने एक से सवा लीटर का कैलकुलेशन दिया, वयस्कों के लिए, वयस्क वाने भी साड़े साथ सो ग्राम, साथ सो पचास ग्राम, साथ सो पचास ग्राम मने कम से कम दो गिलास, बुजर्गों के लिए, दो गिलास बच्चों के लिए, और तीन गिलास आपके उम्र के लोगों के लिए, कम से कम इतना पानी पीएं, पीने का तरीका मैंने बता दिया, वो गूट-गूट, सिफ-सिफ करके ही पीना है, मूँ में घुमा-घुमा के पानी पीना है। बागवट्टी जी ने ये जो कहा ना सुबह की लार बहुत कीमती होती है, मैंने इस पर थोड़े कुछ एक्सपरिमेंट किये पिछले एकात साल, बहुत सारे कुछ पेशेंट ऐसे हैं, जिनको डाइबिटीज है, और डाइबिटीज की कंडिशन में आप जानते हैं कि कोई घाओ हो जाए, घाओ, तो जल्दी भरता नहीं, तो मेरे पास ऐसे कुछ आट-दस पेशेंट हैं, जिनको ऐसी ही कंडिशन है, डाइबिटीज होने के कारण शरीर में फुनसी हो गई, फोड़ा हो गया, घाओ बढ़ गया, वो भरता नहीं, मैंने उनको दवाएं बंद किया, होमियोपैथी का, फिर मैंने का बईया, बागवट जी ने का कि सुबह की लार बहुत कीमती है, तुम ऐ माहिने में बिलकुल बराबर, एक तो मेरे पास गैंगरीन का पिशेंट है, गैंगरीन हुआ, डॉक्टर कहता था पैर काटना ही पड़ेगा इसका, कुछ होता नहीं अभी, और कोई, उसने बिचारी ने साल बर लार लगा-लगा के अपना ठीक कर लिया, तब मेरे समझ में आया है कि जानवर हमसे जादा होशे आ रहे है, चोट लगते ही वो चाटना शुरू कर देते हैं, फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया, मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर, अब उनके माबाप बहुत परिशान है कि ये चश्मा कैसे उतरे, मोटे मोटे चश्मे हैं छोटे बच्चों, तो मैंने उनको भी सिखा दिया, देखो, सवेरे सवेरे सोकर उठो और मुझा थूक आँख में लगाओ, काजल की तरह से, तो बच्चों ने चालू कर दिया, बच्चे बहुत बोले होते हैं, सीधे होते हैं, कोई भी बा उम्र जादा बढ़ेगी, तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा, कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाएगा, आँखों की रोशनी बढ़ानी है, तो मुझी लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए, काजल की तरह से, और एक बताता हूँ, एक बीमारी आती है, जिसको ह चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है, लेकिन अब की बार अगर ये बीमारी आये, तो आप ये करना, सुबह सुबह उठते ही मुझी लार लगाना, 24 घंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कहां गई, 24 घंटे में ही ठीक होती है, अगर बच्चों में बच्प दिखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता-पिता गरीब है और वो ऑपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े-चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम ल इसका एक्टिव इंग्रेडियंट क्या है तो उन्होंने का भहिया जितने एक्टिव इंग्रेडियंट मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बता है मिट्टी में अठारे एक्टिव इंग्रेडियंट्स है लार में वो सब के सब है इसलिए लार शरीर के कोई दाग हो गया धबा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है ना उस पर नियमित रूप से सबेरे की लार की थोड़ी थोड़ी मालिश करते रही है छे-ाट महीने में धगा धबा बिलकुल साफ हो जाए जले हुए का धबा शरीर में और कोई ऐसा अंग में सफेद हो गया या फलाना हो गया या धिमाका हो गया एकजीमा हो गया मालो खराब बीमारी की बात करूँ एकजीमा हो गया एकजीमा पर रोज सुबह की लार लगा ये मालिश करते रही है छे-ाट महीने के बाद देखेगा साफ और एकजीमा से भी ज्यादा खराब बीमारी है सोरा ही नहीं है तो आप iskin disease में इसका experiment करिए आखों की बीमारियों में इसका experiment करिए घाओं हो जाएं कहीं शरीर में उस पर experiment करिए फोड़े फिंसियों पर इसका experiment करिए मैंने यह चारों experiment किये बहुत अच्छे result है आप भी करिए result आपको भी मिलेंगे बस इतना ही है कि आप दूसरों को भी बताते जाएए तो आपने अपना दुख तो कम कर लिया आप दूसरों का भी कम कराईए ना तब ही मोक्ष जाएंगे तो मैंने आज आपको चार सूत्र बताए उनको फिर से repeat करता हूँ सूत्र बताना ये चार repeat करके खतम फिर प्रशन पहला सूत्र मैंने बताया था भोजन अंते विशमवारी भोजन के अंत में पानी ना पिये लगबग देड़ गंटे के बाद पानी पिये दूसरा सूत्र मैंने बताया था पानी हमेशा घूट-घूट भरके सिप सिप करके पानी पिए तीसरा सूत्र बताया था कि ठंडा पानी कभी न पिए हमेशा गुनगुना पानी पिए और चौथा सूत्र बताया था कि आप सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पिए ये चारो सूत्र बागभट जी ने कहा है पेट को दुरुस्त रखने के लिए सबसे आवश्यक है माने जिन्दगी वर आपका पेट और आपकी जठर अगनी काम करती रहे इसके लिए सबसे आवश्यक है ठीक है अब आपके प्रशनों के लिए आदा गंटे का समय आजी भाई आपने कहा कि उशा पान करना चाहिए देखिए दूसरी बात पान जो कहा आपने खाने के लिए तो पान के साथ क्या क्या लेना चाहिए हाँ मैं दूसरे प्रशन का पहले उत्तर देदू पान के साथ क्या क्या लेना चाहिए बागवट जी ने पान खाने के लिए बताया है कि एक तो पान जो खाएं वो ऐसा पान हो जिसका स्वाद कसेला हो कसेला कसेला स्वाद मनें देशी पान सीधी सी बात है विलाईती पान मत खाईए देशी पान खाईए तो स्वाद जितना कसेला होगा पान उतना अच्छा होगा और बागवटी जी ने एक बहुत गहरी बात कही है जिसको मैं दो-तीन दिन बाद वैसे explain करने वाला हूँ कि जो चीज का रंग जितना जादा गहरा हो जो प्रकरती की पैदा की गई वस्तू का रंग जितना जादा गहरा हो वो उतनी ही बड़ी आउशदी है जैसे देशी पान जादा गहरा हरे रंग का होता है और विलायती पान हलके हरे रंग का होता है तो बागवटी जी कहते हैं हलके रंग की चीज़ें मत खाईए गेहरे रंग की चीज़ें खाईए तो गेहरे रंग वाला पान खाईए गेहरे रंग की जो भी चीज़ें बरपेट खाईए जैसे बेंगन है गेहरे रंग का जामुन है गेहरे रंग का टमाटर है गेहरे रंग का ये सब एंटी कैंसरस है एंटी डाइबिटिक हैं एंटी कैंसरस हैं एंटी अस्थमेटिक हैं इनकी क्वालिटी आज की विग्यान ने भी प्रूफ किया है आज का विग्यान ये कहता है कि जो भी रंग है किसी भी वस्तू में वो भगवान का दिया हुआ कोई न कोई ऐसा रस और एंजाइम है जो कि एक पान में एक ग्राम से जादा चूना नहीं मिलाई है कभी भी एक ग्राम एक ग्राम आप समझते हैं इतना होता है चने का दाना होता है ना आधा तोड़ो और उसका आधा कर लो इतना एक ग्राम होता है चने का दाना आधा तोड़ो तो दो हिस्से हुए ये दो हिस्से के एक ग्राम तो उतना आप चूना लगाईए उस पर फिर चूने के साथ क्या खाएं आप उसमें सौंफ खाएं सौंफ का नियम उन्होंने बता सौंफ खाएं दूसरा कहते हैं कि इसमें थोड़ी अजवाइन डाले अजवाइन दो चार दाने जादा नहीं और वो कहते हैं लव कंद जिसको आप कहते हैं ये चीजें उन्होंने बोली हैं पान में नियमित रूप से खाने के लिए अब इसमें उन्होंने जो बोली नहीं है वो बात ध्यान रखिए सुपारी कहीं नहीं कहा कथा कहीं नहीं कहा तो मैंने सुपारी और कथा छोड़ कर ही पान खाएं ठीक ह तो पान में क्या कर दूसरा इन्हों ने जो आपने पूछा कि सुबह का जो उशा पान का पानी है वो भी गुनगुना होना चाहिए, बागवट्टी जी कहते हैं, ज़रूर गुनगुना होना चाहिए, ज़रूर गुनगुना, वो एक यी कंडिशन में कहते है policy अगर आप तावे के बरतन का रखा हुआ पानी सुबह पी रहे हैं तो उसको गुनगुना करने की जरूरत नहीं है बाकी सभी पानी को गुनगुना करके ही पीना चाहिए क्यों ये जो तावे के बर्तन में रखा हुआ पानी है उसमें वही quality है जो गुन-गुने पानी में है इसलिए तामरपात्र के पानी को सुबह गरम करने की जरुरत नहीं रात में आपने भरके रखा सुबह उठकर पी लिया बाकी कोई भी पानी, स्टील के बरतन वाला है तो गुनगुना करिए आप मिट्टी के घड़े का पानी है तो गुनगुना करिए और आपके पास क्या होता है पानी भरने के लिए और तीसरा कोई, अल्यूमिनियम में तो पानी कभी मत रखिए प्लास्टिक में पानी कभी मत रखिए स्टील वैसल्स में है तो गुनगुना करके ही पीजिए स्टील वैसल मने स्टेनलेस स्टील के वैसल में पानी है तो गुनगुना ही पीजिए मिट्टी के बरतन का पानी है तो गुनगुना ही पीजिए तामर पात्र एक उन्हों ने कहा कि जिसके पानी को गरम करने की जरूरत नहीं सीधे पी सकते है आप बोलेंगे जी क्या रोज दिन भर तामर पात्र का पानी पी सकते हैं तो जरूर पी सकते हैं तीन महीने इसके आगे नहीं ये आप जरात सोचिए ध्यान से वो ये कहते हैं तीन महिने आप पी सकते हैं लगातार तामर पात्र का पानी फिर बीच में पंद्रबीस दिन का ब्रेक दे दीजें फिर तीन महिने पी सकते हैं ये ब्रेक दे दे कर पी सकते हैं लगातार पिएंगे तो तावे की अधिकता से होने वाली जो बीमारियां है वो ह सुबह तो लगातार पी सकते हैं, सुबह की तो कोई बात नहीं, ये पूरे दिन की बात हो रही है, कोई लोग ऐसे हैं कि पूरे दिन ही तावे के बरतन का पानी पीते हैं, तो बागवट्टी जी ये कहते हैं, कि तीन महीने लगातार पी जी ये पूरे दिन, फिर उसके बाद आप 15-20 दिन ब्रेक दे दीजे, 15-20 दिन को दूसरा पानी पील, फिर आप बापस तीन महीने कर सकते हैं, फिर ब्रेक दे दीजे, फिर तो 24 घंटे वाले जो लोग है, तामरपातर का पानी पीने वाले, उनके लिए ये नियम है, सुबह का तो तामरपातर का ही सबसे अच्छा बहुत अच्छा सवाल है, बहुत बहुत अच्छा सवाल है, देखिए इस सवाल को मैं और थोड़ा विक्सित करूँ, मैं इंतिजार करना था, कोई पूछे तो मैं बताओ, ये सवाल कुछ इस तरह का है, कि मठा है न, उसमें पानी ही है, आप जानते हैं, शायद उसमें 90 प्रतिशत तक पानी है, दही तो सिर्फ दसी प्रतिशत होता है, और जूस पी रहे हैं, उसमें भी पानी ही है, और दूद पी रहे हैं, उसमें भी पानी है, अब बागवटी जी एक तरफ तो कह रहे हैं, कि खाने के बाद पानी मत पियो, और दूसरी तरफ कर रहे हैं, मठ जटरगनी को शान्त नहीं करेगा इसका बहुत ही सुन्दर explanation बागवट्ट जी करते हैं वो ये कहते हैं कि पानी का जो गुण है वो अपना कुछ नहीं ये बात ध्यान से समझें पानी का जो गुण है वो अपना कुछ नहीं है पानी को जिसमें मिला दो उस जैसा तो पानी का रंग गुण और धर्म तीनों ही वही होते हैं वो जहां मिल गया तो आपने पानी को मिलाया दही में तो अब वो पानी का गुण नहीं है अब वो दही पी रहे हैं independent तब उसके अपने गुण धर्म होते हैं लेकिन मिलाया हुआ पानी जब भी किसी वस्तू के साथ आप पिएंगे तो उस वस्तू का गुण पानी में आएगा इसलिए मठा पीने को खुली छूट है पेट भर के पीजिए दूद पीने को खुली छूट है पेट भ दही से जादा चिकनाई घी में भर की में सबसे जादा चिksनाई घी में और षब से ज़्यादा चिकनाई घी म है तो बागवन जी केते हैं कि जिस वस्तू में भी छिकनाई है वो अगनी को और बढगाए गी आप घीshop ग्ञाने को और जल्दी से पचाएगी खाली पानी अगनी को शांत करता है लेकिन पानी किसी में मिलाया हुआ अगनी को प्रदीप्त करेगा क्योंकि उसके गुण वस्तू के हिसाब से हो जाते हैं जी राजीव भाई आईस्क्रीम खाने के बाद हम लोग कॉफी या चाई पिके और उसका ये सवा सत्यानाश रीजन बताऊंगा परसों क्योंकि ये परसों आने वाला है देखिए मैं बताता हूँ आपको अभी बता दू कोशिश करूँगा शॉर्ट मैं बताऊं क्योंकि और प्रशन के लिए उत्तर के लिए समय रहे कभी भी कोई गरम चीज आप जैसे ही खाते हैं कोई भी गरम चीज चाई पिया या कॉफी पिया या गरम दूद पिया या गरम खाना खाया तो पेट फिर वही काम पे लग जाता है क्या काम है पेट का पहले ज़्यादा गरम वस्तू को पेट के तापमान पर लाता है पेट आपका पेट का तापमान वही है जो मूँ का है और बगल का तापमान मूँ का तापमान में थोड़ा अंतर रहता है लगबग एक से डेल रही तो पेट का तापमान लगवग 49 से 40 डिगरी के आसपास है अब आपने 40 डिगरी से उपर की कोई वस्तु खाई जैसे चाई पी तो वो 40 से उपर की है, कॉफी 40 से उपर की है तो तापमान अंदर जो है ना 55 डिगरी, 60 डिगरी अगर चाई का है तो पेट उसको पहले 40 डिगरी पर लाएगा और उसके लिए anti reaction होता है पानी को ठंडे से गरम करेगा फिर गरम से ठंडे तो ये काम में जब तक पेट लगा हुआ है तब तक आपने कोई ठंडी चीज खाली जैसे उन्होंने का आईस क्रीम खाले काफी के बाद आईस क्रीम खाले अब confusion वहाँ ये होता है कि क्या करे वो पहले गरम काफी को ठंडा करे या ये जो गरम संडी आईस क्रीम आई इसको गरम करे तो फिर तो बहुती confusion होता है ऐसा confusion जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं इसको मैं समझाने के लिए करा हूँ गाड़ी चला रहे हैं और हर एक ही मिनट में आपको दो-तीन गेर चेंज करने पड़े एक ही मिनट में टॉप गेर से फस्ट में आना पड़े फस्ट से आपको टॉप गेर में जाना पड़े तो कैसे चलेगी गाड़ी, जटका देगी, तकलीफ देगी, ऐसे ही पेट में है कि पेट का एक गियर पड़ा हुआ है, वो गरम कॉफी को ठंडा करने में लगा हुआ है तब तक आपने आईस्क्रीम खाके, अब पेट को गियर चेंज करना पड़ेगा तुरंद तो इसमें हो जाएगी समस्या, इसलिए कॉफी चाए के बाद ठंडी आईस्क्रीम कभी भी ना खाएं और ठंडी आईस्क्रीम के बाद चाए कॉफी कभी भी ना पिये, गरम भोजन के साथ कभी भी आईस्क्रीम और बरफ आदी ना खाएं ये मैं कल बात करूँ, क्योंकि कल वो सूत्राने ही वाला है, जी, देखिए इन्हों ने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है, दूद को बागवट्टी जी ने बोला है, शाम को ही पीना है, अब इनका प्रशनी है कि हम सुबह चाए पीते हैं, कौफी पीते हैं, तो दूद करें, बागवट्टी जी के किसी भी शब्द कोश में चाए भी नहीं है, कौफी भी नहीं है, क्योंकि बागवट्टी जी साड़े तीन हजार साल पहले हुए, ये चाए कौफी तो धाई तीन सो साल पुरानी है, जादा से जादा चार सो साल पुरानी है, तो चाए कौफी क काढ़ा आपके वात को कम करें, आपके पित्त को कम करें और कफ को कम करें, ऐसा कोई भी काढ़ा दूद के साथ मिला कर सुबह पिया जा सकता है, कोई भी काढ़ा, जैसे आज आप काढ़ा पीने जा रहे हैं, वो अरजुन की छाल का काढ़ा है, अरजुन की छाल का काढ़ा आ इससे भी ज्यादा खराब है रक्त की एसिडिटी, खून की अमलता ही है, जो हर्ट अटेक लाती है, तो रक्त की एसिडिटी को कम करने की दुनिया में सबसे बड़ी ताकत अगर किसी चीज में, बागवट जी ने बताई है, तो वो अरजुन की छाल है, तो आज आप काड़ा पिएंगे अरजुन की छाल का, और दुर्भागे से या सोभागे से ये कुछ ऐसा समय है, दिसंबर, जन्वरी और नवंबर, ये बात का ही समय है, शरीर में वायू का प्रकोप ठंड के दिनों में जादा होता है, उस समय अगर आप अरजुन की छाल का काड़ा दूद में बना कर पिएं, तो आपके लिए आउशदी है, जी, नहीं ने, गरम, गरम, क्योंकि वो आउशदी है, भोजन नहीं है, भोजन और आउशदी में अंतर बताया, भोजन वो है, जो 24 घंटे में आप नियमित रूप से आपके पेटकी आवशक्ता के अनुसार खाएं, और साल साल खाते जाएं, आउशदी वो है, जो थोड़े समय के लिए, तातकालिक प्रभाव के लिए आप पिएं, तो ये काढ़ा आउशदी है, सुबह के अगर समय नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये तीन महीने हैं, जो बात के महीने माने जाते हैं, फिर गरमियों के महीने, पि आथ को दूर करने वाली आउशदीयों का दूद मिलाकर, और गरम, काढ़ा सभी गरम है, ठंडा काढ़ा कोई है नहीं इस देश में, बनता भी नहीं, तो आप सुबह दूद पी नहीं चाहते हैं, तो काढ़े के रूप में पीजिए, माने सुबह दूद पी नहीं है ना, तो उसमें अरजुन की चाल का पाउडर डाल के पीजिए, तो दो फायदे होंगे, बविश्य के लिए आपको हर्ट अटेक फ्री होने की गारंटी, बविश्य के लिए, और अब तक आपने जो कच्रा खा लिया है, इसके निकल जाने की गारंटी, क्योंकि ये जो अरजुन की चाल का पाउडर है, रक्त को सबसे जादा शुद्द करता है, और कच्रा रक्त में ही सबसे जादा जमा होता है, जिसको कॉलेस्ट्रॉल कहते हैं वो कच्रा ही है, तो अब तक आपके रक्त में जो कॉलेस्ट्रॉल जमा है, इसको निकालना है बाहर, तो अरजुन की चाल इसमें सबसे ज़्यादा उपयोगी है और सौभागे की बात ये है कि 40 रुपई किलो मिलती है क्या बाओ? 40 रुपई किलो? 20 रुपई किलो 20 रुपई किलो अरजुन की चाल मिलती है और 1500 रुपई किलो चाहे मिलती है और 1400 रुपई किलो काफी मिलती है और 20 रुपई किलो अर्जुन की छाल मिलती है तो कुछ तो होशियार बनिए, मारवाडी बनिए कुछ तो अपने रक्त में लाईए, मारवाड का, राजिस्थान का, गुजरात का तो 20 रुपई किलो की अर्जुन की छाल नियमित रूप से आप पीजे, मैं आपसे विनमरता पूरवक कह रहा हूँ कि आप सब अपने घर में तीन महीने, ये जो नवंबर, दिसंबर, जनवरी अभी तो दिसंबर पूरा तो निकल गया, लेकिन जनवरी अभी बाकी है तो 30 दिन आगे जनवरी के रोज सबेरे अर्जुन की छाल का पाउडर दूद में डाल कर पीते रहिए और अगले साल का याद रखिए नवंबर, दिसंबर, जनवरी तो ये तीन महीने अर्जुन की छाल पिया तो पूरे साल बर का कच्रा निकालता है और अगले सालों की गारंटी, हर्ट अटेक फ्री क्वांटिटी कितनी रहनी चाहिए एक गिलास दूद तो आधा चम्मच अर्जुन की छाल का पाउडर आधा चम्मच मने टी स्पून और इसमें अगर गुड मिलाएंगे तो बहुत अच्छा गुड गुड नहीं मिले तो एक गुड जैसी चीज आती है काकवी, काकवी आप समझते है गुड को बनने से पहले की स्टेज है वो तरल गुड होता है, तरल गुड लिक्विड फॉर्म का गुड वो काकवी कहलाता है तो या तो काकवी या तो गुड नहीं मिले तो खांड खांड आप समझते हैं और कुछ भी नहीं मिले तो बूरा शक्कर नहीं क्योंकि बागबटी जी की सूची में कहीं शुगर नहीं है क्योंकि शुगर बनती नहीं थी साड़े तीन हजार साल पहले गुड़ बनता था काकवी बनती थी, खांड बनती थी, बूरा बनता था चीनी बनना दो सो डाई सो साल से शुरू हुआ है जी जी मिश्री बहुत अच्छा बहुत अच्छा आपने कहा मुझे भूल गया मैं आपसे पहले ही कहना चाहता है मिश्री मिठाईयों में मिश्री सबसे उचे स्थान पर है गुड़ से भी उची है मिश्री तो मिश्री मिले शुद तो वो डालिए आपके अरजुन की चाल और दूद के काड़े में नहीं तो गुड़ डाली है नहीं तो काक्वी डाली है नहीं तो खांड डाली है अंत में कुछ नहीं मिलता तो बूरा डाली और बूरा वो वाला जो राजिस्थान में बनता है बिहार में बनता है उत्तर प्रदेश में यहां का नहीं चीनी को पीस के बूरा वो चीनी ही है ब गुनों का ही गुन है वात को खतम करने का तो वात के रोगी तो जरूर पिया है इसको और वात के रोग क्या क्या है यह आप जानते हैं कल और परसों में और विस्तार से बताने वाला हूँ और किताबों में तो पूरी लिस्ट है वात के रोग क्या पित्त के क्या कफ के क्या य उसके बाद अगर खाने के बाद चाच पी लेंगे तो क्या हो वी स़ई रहेगा भीस और आज के समय के हिसाब से बहुत जरूरी भी है जënh अगर आप में से कोई है तो मेरी बात तुरंग समझ जाएंगे दुईदल दुईदल समझते हैं एक दाल के जिसके दुईदल के साथ दही का निशेद है बाग बट्टी जी ने भी कहा है महावीर स्वामी ने भी कहा है गौतम रिशी ने भी कहा, सब ने कहा, दूइदल के साथ दही का निशेद है तो अब इनका प्रश्ण है, कि हमने तो दाल चावल खाया, चावल तो ठीक है, दाल तो दूइदल ही है अरेर की खाएं, मूम की खाएं, मसूर की खाएं, तो दूइदल है तो दुईदल के साथ दही कैसा तो उसके लिए बागबटी जी कहते हैं कि कभी भी दुईदल के साथ अगर दही खाएं तो अच्छा है ना खाएं लेकिन खा रहे हैं तो दो बातों का ध्यान रखें कि दही की तासीर बदलें और उसकी तासीर को बदल कर जैसी दाल है वैसी माने दही का प्रोटीन कंटेंट बढ़ाएं वैसे तो है और ज़्यादा बढ़ा तो इसके लिए बहुत सरे लुपाए है आपके रसोई में रसोई में तीन चीज़ें ऐसी हैं जो दही की तासीर को तुरंद बदलती हैं एक तो है जीरा जीरा दूसरा है सेंधा या काला नमक सेंधा या काला ये जो आज नमक आ रहा है इसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं आयोडीन युक्त नमक नहीं सेंधा नमक या काला नमक तीसरी है अजवाइन तो मेरा ऐसा निवेदन है कि आगर आप ताक पी रहें दाल चावल के साथ तो अजवाइन का जीरे का बगहार ले लें और थोड़ा सेंधा नमक डाल लें फिर पी लें अजवाइन जीरे का बगहार लेकर बगहार लेना तो आप समझते हैं न बगहार शब्द तो बगहार ले ले अजवाइन जीरे का और थोड़ा सेंदा नमक फिर ताक पियें माने मज्जिगे पियें माने मठ्ठा पियें अदरक अदरक की जगे सूट दही में कभी भी अद्रक उपयोग नहीं होता सूट उपयोग होता अद्रक और सूट में थोड़ा अंतर है सूट तो अद्रक से ही आता है लेकिन सूट का गुण अद्रक से जादा है फ्रूट्स खा सकते हैं भर पेट वैसे fruits का बागवटी जी कहते हैं सुबह खाएं खाली पेट तो सबसे अच्छा मने नाश्टा ही fruit का करें juice भी पहिना है तो fruit का पिएं तो सुबह का समय fruits के लिए सबसे अच्छा है लेकिन बाकी समय में भी आप fruits कभी भी खा सकते हैं जो प्रकरती के द्वारा पकाया गया प्रकरती के द्वारा पकाया गया मने केल्शियम कारवाइड मिला के नहीं पकाया गया हाँ बिल्कुल चाच शरीर के लिए ठंडा करता तो बच्चों को भी दे सकते हैं दे सकते हैं जी दे सकते हैं प्लिकुल अजवाइन डालके बच्चों को तीन महिने के बच्चे को अजवाइन की छाच दी जा सकते हैं। पानी जो आप ने खाल तोड़ा गुनगुना पीना चाहिए हर मौसा में भी सकते हैं। में थोड़ा इसके लिए आप छूट ले सकते हैं। छूट ले सकते हैं, गर्मी के दिनों में सवेरे का पानी तो गुनगुना ही रखिए बाकी दिन का पानी अगर आप पिए तो मिट्टी के बरतन का भी पी सकते हैं सन बर्न सन बर्न के लिए लार बहुत अच्छी है, देखिए आप में से किसी भी माता या बहन को डार्क सर्किल की समस्या हो, आँखों के नीचे काले काले गहरे हैं, नियमित रूप से सुबह उठकर अपने लार की मालिश करते रहे हैं, आपके सारे डार्क सर्किल बिल्कुल चले जाएंगे फेर एल लवली से ज़्यादा प्रभावी है जो मिटी के घड़े का पानी है, वो रूम तापमान से थोड़ा ही कम है जैसे रूम टेंपरेचर 25 डिगरी होगा, तो मिटी के घड़े का पानी 23 डिगरी तक होगा तो ज़्यादा ठंडा नहीं है ये जो फ्रिज का पानी है ये चार डिगरी का होगा तीन डिगरी का होगा ये बहुत ठंडा है